जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल कमांडो अकेडमी में। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि जो ssc gd 2021 की फाइ ssc gd की जो new vacancy है उसकी एज लिमिट क्या है, उसकी पूरी डिटेल, कब से उसके फॉर्म भरे जाएंगे और कब उसका एग्जाम होगा। तो जितने भी मेरे छोटे भाई बंधु C R P F, B S F, I T B P, C I S F, S S B, इन सभी में सर्विस करना चाहते हैं, उन सभी के लिए बहुत बड़ी न्यूज़ है और उनके लिए बहुत बड़ा मौका। आपको पता ही है ssc gd की वैकेंसी कम से कम पचास से साठ हज़ार या सत्तर हज़ार के आसपास ये वैकेंसी आंकड़ा हर बार इसका बढ़ता ही है। वो तो इस बार भी ये साठ से सत्तर हज़ार की वैकेंसी निकलने वाली है, जिसकी notification पच्चीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को आने वाली है। दोस्तों, साथ ही बता दूं कि इसके फॉर्म भी जो पच्चीस मार्च दो हज़ार इक्कीस से भरे जाएंगे और जितने भी एलिजिबल है दोस्त मेरे, वो आप देख सकते हो कि पच्चीस मार्च दो हज़ार इक्कीस से इसके फॉर्म भरे जाएंगे। तो जितने भी एलिजिबल है या जो भी जो भी इस वैकेंसी की तैयारी करना चाहते हैं, जो भी भाई बंधु, तो ज़रूर कर ले। तो मैं आपको बता दूं कि इसकी जो एज लिमिट है वो क्या है। जो इसकी एज लिमिट है, इसकी जो अभी प्रेजेंट टाइम में जो एज लिमिट है वो है अठारह से तेईस साल। तो जिनकी एज अठारह से तेईस साल के बीच में है वो सभी इसके लिए एलिजिबल है। तो किसकी अठारह से तेईस साल हो जाएगी उसके लिए मैं पहले आपको बता दूं कि अठारह से तेईस साल किसकी, जिसकी डेट ऑफ बर्थ दो हज़ार तीन अप्रैल है, अप्रैल है जिसकी डेट ऑफ बर्थ दो हज़ार तीन में, तो वो अठारह साल का हो जाएगा, वो इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो जाएगा। ये सबसे छोटी एज है जिसकी अठारह साल कम से कम होनी चाहिए, और जिसकी बड़ी एज यानी अठारह से तेईस, ये जनरल कैटेगरी के लिए अठारह से तेईस, तो जिसका जन्म दो हज़ार सॉरी जिसका जन्म नाइनटीन नाइन्टी एट, नाइनटीन नाइन्टी एट का है अप्रैल, तो वो हो जाएगा तेईस साल। इसके पीछे का जो जन्म है, चाहे जनवरी फरवरी मार्च में अगर किसी का जन्म है तो वो तेईस साल की क्राइटेरिया से बाहर हो जाएगा, क्योंकि इसके फॉर्म मार्च से भरे जाएंगे, इसकी notification आती है उससे अगले महीने से इसकी एज काउंट होती है। दोस्तों, जितने भी दोस्त तैयारी करने वाले हैं वो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि जो इस क्राइटेरिया में आता है वो ज़रूर तैयारी करें। अब बात करते हैं ओबीसी की। आपको पता है ओबीसी में इसमें तीन साल की छूट मिलती है। तो जो ओबीसी के वाले बंदे हैं उनकी डेट ऑफ बर्थ ninety five, ninety five अप्रैल या अप्रैल के महीने के बाद में अगर किसी का जन्म हुआ है तो वो इसके लिए एलिजिबल है, तो वो ध्यान रखें, वो ये फॉर्म भर सकते हैं जो ओबीसी कैटेगरी में आते हैं, जिनको तीन साल की एक्स्ट्रा छूट मिलती है। ठीक है, इसके अलावा जो एस सी एस टी में आते हैं उनको पता है आपको कि उनको पाँच साल की छूट मिलती है, तो उनका डेट ऑफ बर्थ तिरानवे यानी नाइनटीन नाइन्टी थ्री और अप्रैल महीने के बाद का अगर जन्म है तो वो इस वैकेंसी में फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो जो भी इस क्राइटेरिया के अंदर आते हैं दोस्तों, वो ज़रूर एग्ज़ाम की तैयारी करें, अच्छे से एग्ज़ाम दें आप, ताकि आने वाले टाइम में आपको चाहे B S F, C R P F, C I S F, इन सभी पर आप ज्वाइन कर सकते हो। तो इसके अलावा अब इसमें क्या क्या होता है तो आपको मैं शुरू से बता दूं, जैसे आपको दिख ही रहा है कि पच्चीस मार्च पच्चीस मार्च 2021 टू 10 मई 2021 तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। और कंप्यूटर बेस्ड इसका जो एग्ज़ाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड इसका जो एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम की डेट है 2 अगस्त से 25 अगस्त, इस टाइम इसका कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा दोस्तों। तो जितने भी बंदे तैयारी करने वाले, आपको शुरू से एंड तक दिखाता हूँ कि इसमें क्या क्या होता है। देखो, पहला स्टेप ssc gd का जो फर्स्ट स्टेप है, आपको फॉर्म भरना है। सबसे पहले फॉर्म भरना है। इसमें कितनी फ़ीस लगेगी, वुमन के लिए सौ रुपये लगेगी, एस सी एस टी के लिए, सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए सौ रुपये लगेगी, बाकी सबके लिए ज़्यादा लग सकती है। उसके बाद में आपका ssc gd के द्वारा एडमिट कार्ड आएगा। एडमिट कार्ड के बाद में तीसरा जो स्टेप है वह है sscgd एग्ज़ाम। आपका एग्ज़ाम होगा अगस्त में, दो अगस्त से पच्चीस अगस्त के बीच में। उसके बाद में SSC GD physical eligibility test होगा। उसके बाद में अगला जो स्टेप है एसएससी मेडिकल एग्ज़ाम होगा, जो फिजिकल में पास हो जाएंगे फिर उनका मेडिकल होगा और फिर फाइनल sscgd रिजल्ट। तो इस प्रकार से आपकी ये प्रोसेस होने वाली है। तो जितने भी बंदे एलिजिबल है वो ज़रूर फॉर्म अप्लाई करें और अभी से पढ़ाई शुरू कर दे दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।